कानी बहु देखे किशोरी लाल जी मेरी एक ही बेटी है और मेरी सारी संपती जायदाद सब कुछ मेरी बेटी नैना का ही है बापा नाम से लगता है बहुत खुबसूरत होगी कितना अच्छा नाम है ना नैना ओ वसे बहुत तो सही है आपकी अब इतना पैसा है जमीन जायदाद है एक लोती बेटी आप भी क्या करेंगे साब को जुसे ही देंगे ना बिल्कुल ठीक पैजान आपने बस बेटी की शादी और सारी जायदाद उसके नाम पापा बिना दे के हाँ कर दीजिए ना इतना अच्छा रिष्टा नाम नेना है सुनकर ही लगता है बहुत सुन्दर होगी रहने दीजिए अंकल मैं तो आपकी बेटी के नाम से इतना खुश हो गया हूँ कि उसे बिना दे के शादी करने को तयार हूँ अब तो मैं उसका चेहरा सीधे शादी के बाद ही देखूंगा और इस तरह रागव नैना का चेहरा नहीं देखता और उससे शादी कर लेता है शादी के बाद अपनी सुहाग राद पर जब रागव नैना का घूंगट उठा कर देखता है तो नैना की आँके बंद थी कितने खुबसूरत हो तुम नैना जरा अपनी आखे खोलकर मेरी तरफ देखो तो सही नहीं, मुझे शर्म आती है मैंने तुम्हें शादी से पहले भी नहीं देखा और अब अगर तुम आखे खोलकर मुझे देखोगी भी नहीं तो मुझे अच्छा कैसे लगेगा इससे पहले कि नैना अपनी आखे खोलकर रागो की तरफ देखती अच्चानक से लाइट चलेगे और रागो नैना को पूरी तरह से देख भी नहीं पाया अगली सुबर नैना रागो के लिए नाश्टा बना कर लेकर आई अरे ये क्या आधा पराठा सीखा हुआ है और आधा बिल्कुल कच्चा ये तुमने क्या किया ना बहु तुमने क्या आधा पराठा तवे से नीचे लटका कर रखा था जो आधा सीखा है और आधा कच्चा मुझे जितना दिखीगा उतना ही तो सीकूंगी ना पापाजी जहां जहां मुझे नजर आ रहा था वहां मैंने सीक लिया जहां जहां नहीं दिखा वहां कच्छा रह गया होगा इसका क्या मतलब है ये कैसा मसा कर रही है तुम अरे बहु तुमने इतना लंबा गुंगट क्यों लगाया हुआ है देखो हमारे घर में बहुओं को बेटी की तरह रखा जाता है और पिर तुम तो इतना सारा माल लेकर आई हो देखो ये गुंगट डालकर रखने की कोई ज़रूत नहीं है हाँ नैना पापा जी ठीक कह रहा है तुम तो आराम से रहो अपना ही घर समझो नैना अचानक से अपना गुंगट उठा लेती है अरे ये क्या पापा नैना की तो एक आग फूटी हुई है नाम से नैना लेकिन ये तो कानी बहु निकली मेरे साथ दोखा हुआ है दोखा बना दिखा है अपनी कानी लड़की मेरे जंग भ्यादी मुझे कानी बीवी नहीं चाहिए मुझे अभी ओम प्रकाश्ची से बगत करनी पड़ेगी आखिर उन्होंने मेरे साथ ऐसा किया क्यों अरे आप लोगों नहीं तो पापा से कहा था कि आप लोग शादी से पहले मुझे देखना नहीं चाहते अब मेरे पापा पर क्यों इल्जाम लगा रहे हैं अरे लेकिन उन्हें बताना तो चाहिए दाना कि तुम कानी हो एक आख से तुमें दिखाई नहीं देता किशूरी लाल और रागव नाराज उकर उम प्रकाश को अपने घर बुलाते हैं पापा जी ये आपने क्या किया शादी से पहले बताया क्यों नहीं कि नैना के आखों में परिशानी है अरे आप भी ने तो लड़की देखने से मना कर दिया था अरे लेकिन आप बता तो सकते थे आपको तो हमारी बेटी के प्रापर्टी चाहिए थी वो भी पूरी की पूरी अब क्या हुआ अगर उसे आदा दिखाई देता है प्रापर्टी तो आपको पूरी मिल गई ना औरे ये क्या बाद हुई मेरी शादी प्रावपर्टी से नहीं आपकी बेटी से हुई है अब ये तो पहले सोचना चाहिए था तब तु मेरी प्रावपर्टी देखकर तुमारे जबान लप-लपा रही थी लेकिन मैं कानी लड़की को अपने बीवी बना कर नहीं रख सकता पापा कुछ करिये न आप करता हूँ करता हूँ देखे ओम प्रकाशी आप हमारे साथ ऐसा नहीं कर सकते और तुम देखो अगर तुमने मेरी बेटी से शादी तोड़ी न तो जो भी प्रावपर्टी मैंने तुमें दी है वो तो पूरी की पूरी वापस ले लूँगा और आधी प्रावपर्टी तुमारी भी लूँगा अरे मेरी आधी प्रावपर्टी भला क्यों लेंगे आप इसलिए क्योंकि मेरी बेटी को आदा नजर आता है और उसकी नजर अभी तक तुम्हारी आदी जाहिदाद परीबड़ी है अब तुम उसे घर से निकालोगे तो कुछ तो लेकर जाएगी ना और अगर हम आपकी बेटी को अपने घर की बहु बना कर रखे तो तो तुम्हारी पूरी प्रापर्टी तुम्हारी ही रहेगी और जो मैंने तुम्हें दिया है ना उसमें से बस मैं आदा लेकर जाओंगा अर लेकिन अब आप अपनी दी हुई प्रापर्टी में से आदी वापस क्यों लेकर जाएगे अगर मैं आपकी बेटी को अपनी पत्नी बना कर रखने को तयार हूँ तो इसलिए ताकि भविश्य में अगर तुम मेरी बेटी को धोखा दो तो उसके पास कुछ तो रहे जो पती का हो वैसे मेरी पास तो बहुत कुछ है लेकिन अपने पती की कोई निशानी तो उसके पास होनी चाहिए न अब अगर तुमने मेरी बेटी को कानी कहा तो तुम्हें प्रापरडी भी कानी ही मिलेगी फूरी नहीं जमाए राजा किशोरी लाल और रागव समझ चुके थे कि वो बुरी तरफ हस चुके है और अब उनकी पास माँ से निकलने का कोई चारा नहीं है अब समझ में आया ना लालच बुरी बला होती है एक तो तुम्हें प्रापरडी मिली उपर से बीवी मिली उसमें तुम्हें नखरेबी दिखाने है आए बड़ी चुपचाप बैठो दो कुछ दिनों की बाद नैना रागों की कार लेकर बाजार खुमने निकलती है और जब कार लेकर वापस आती है ये क्या एक तरफ से मेरी गाड़ी पूरी खराब हो चुकी है लगता है तुमने मेरी गाड़ी को किसी दूसरी गाड़ी के साथ एक्सिजेंट किया है अरे कितना बड़ा नुकसान कर दिया तुमने बहू वो क्या है ना पापा जी मुझे एक आंख से दिखाए नहीं दे रहा था सामने से गाड़ी आ रही थी मुझे तो सिर्फ आदा ही दिखाए दिया और वो गाड़ी मेरी कार से रग अड़ती हुए निकल गई अम मैं क्या करूं बताओ आप इसा ठीक कराने के पैसे कौन देगा तुम्हारे पापा तुमने मुझसे इस तरह से बात की अभी रुको नैना रागव की शिकायत उम प्रकाश को कर देती है देखो रागव अब जो मेरी आधी प्रापटी तुम्हारे पास थी ना उसमें से आधी और मैं लेकर जाओंगा क्योंकि तुमने मेरी बेटी को डाटा आरा नैने पापाजी गलती होगे मास्त कर दो गलती की तो कोई गुंजाईशी नहीं अगली बार मेरी बेटी को डाटा तो बची हुई आधी में से आधी और ले जाओंगा लालज के चक्कर में हम दोने ने बहुत बड़ी गलती करती बेटा एक तो तुम्हें कानी बहु मिली और उपर से जो माल मिला वो भी काना इस तरह रागव की हर एक गलती पर उप्रकाश उसकी प्रावपटी का आधा आधा हिस्सा लेकर अपना सारा माल वापस ले गया और रागव को कानी भीवी से काम चलाएंगा